हेलो स्टूडेंट, Chandauli Pathsala में आपका स्वागत है। एक नया नोटिफिकेशन आया है यूपी पेट का, जो एक अगस्त से लेके तीस अगस्त तक उसका फॉर्म फिलअप किया जाएगा। इसको ज़रूर फिलअप कीजिए, क्योंकि बाद में क्या होता है, सर्वर का प्रॉब्लम हो जाता है। लास्ट में अगर फॉर्म फिलअप करिएगा तो सर्वर का प्रॉब्लम हो जाएगा, तो इसको कम से कम पंद्रह के आसपास फॉर्म फिलअप कर दीजिए। चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या है। देखिए पहले क्या है, UPSSSSC PET, ये दो बार हो चुका है इसके पहले, और ये 2023 का नोटिफिकेशन है। और इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा। और फॉर्म भरने की तारीख कितना है, एक अगस्त से लेके तीस अगस्त के बीच में। कितने, एक अगस्त से लेके तीस अगस्त के बीच में। और फॉर्म भरने में अगर आपसे गलती हो जाए तो उसको छः सितंबर तक सही करा सकते हैं। अगर फॉर्म भरने में आपसे गलती हो जा रही है तो इसको क्या कर सकते हैं, छः सितंबर तक सही करा सकते हैं। और फॉर्म भरने में शुल्क लग, कितना लगेगा, एक सौ पचासी रुपया सामान्य के लिए, सामान्य के लिए एक सौ पचासी रुपया, एस सी एस टी के लिए पंचानवे रुपया, और फिजिकल हैंडीकैप जो है उनके लिए पच्चीस रुपया, इतना शुल्क लगेगा। योग्यता क्या है, दस पास होना चाहिए, योग्यता दस पास होना चाहिए। और परीक्षा कित-, कितने मार्क्स का होता है, परीक्षा सौ मार्क्स का होता है। कितना का होता है, सौ मार्क्स का। अगर एक क्वेश्चन आपका गलत हुआ तो एक चौथाई नंबर कटेगा, मतलब एक क्वेश्चन सही है तो एक नंबर, अगर गलत हुआ तो दशमलव दो पाँच नंबर आपका कट जाएगा। इसका मतलब इसमें नेगेटिव मार्किंग है। और परीक्षा ऑफलाइन होता है। परीक्षा क्या होता है, ऑफलाइन होता है, जिसमें ओ एम आर सीट है उसको कलर करना होगा। तो यही अपना UPSSSSC PET का मुख्य मुख्य बिंदु है। और परीक्षा आपका ऑनलाइन होगा और दो तीन पाली में होता है। इस बार तो बहुत दिक्कत हुआ था, ज़्यादा से लोग बाईस से तेईस लाख भरे थे। और कम से कम आपको पचासी से ऊपर मार्क्स रखना होगा, तभी मान के चलिए अगर सामान्य में है, हम सामान्य का लेके चल रहे हैं, उससे दो तीन नंबर नीचे ऊपर कर सकते हैं आप, तो अभी आप किसी वैकेंसी में बैठ सकते हैं। वैसे पेट का जो पेपर हुआ है उसका कोई बेनिफिट नहीं हुआ है, क्योंकि पिछले बार जो पेपर हुआ उसमें एक ही एग्जाम हुआ लेखपाल का, उसकी अभी नियुक्ति नहीं हुई है, कोई वैकेंसी कोर्ट में चल रही है, अभी क्लियर नहीं हुआ है। और आपका मेडिकल वालों का भी हुआ था तो उसका भी क्लियर नहीं हुआ है। तो अच्छा से प्रिपेयर करिए, अस्सी से नीचे कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि दिन पे दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है और लड़के मार्क्स ज़्यादा लाते जा रहे हैं। तो आपको और पता ही है, चुनाव है, चुनाव के पहले कम से कम दो चार वैकेंसी तो आपको मिलेगी ही, तो अच्छा स्कोर रहेगा तभी वैकेंसी में आप बैठ पाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।